तो बिहार सरकार की इस इलेक्ट्रिक बस में आज हम पटना से राजगीर जाएंगे और राजगीर घूम के देखेंगे। बाहर की कंपनीज की इलेक्ट्रिक बस आपने बहुत देखी, आज मैं आपको दिखाऊंगा अशोक लेलैंड की इलेक्ट्रिक बस। आज मैंने 3 जगह वो नहीं किया, तो मुझे BSRTC ना कमाल की लगी। छोटा है बहुत टमाटर। तो यहाँ पे हम आए हैं सिलाव गांव में और वहाँ पे खाजा की दुकानें देखिए लाइन से है। अशोक लेलैंड के इस इलेक्ट्रिक बस में मुझे 2 कमी लगी। I hope shanti stupa का नाम आप सभी ने सुना है, वही देखने आज हम जा रहे हैं। जस्ट लाइक महाभारत में बोला गया है, ये देख लीजिए भगवान श्री कृष्ण का जो रथ था वो यहीं से चला गया था। यहाँ से आप व्यू देख लीजिए दोस्तों, कितना ज़्यादा शानदार है। देवियों सज्जनों नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे फिर से एक बार। हम फिलहाल एक्सप्लोर कर रहे हैं बिहार और Jharkhand. Good morning from the capital of Bihar, Patna. Last वाले व्लॉग में हम एक 24 घंटे की bus journey करके सीटर बस में दिल्ली से पटना आए थे। उम्मीद करता हूँ वो व्लॉग आपने देखा, क्योंकि वो व्लॉग ना मैंने बहुत ही मेहनत से बनाया था। ड्रोन शॉट्स वगैरह थे, फिर काफ़ी सारा यूपी, काफ़ी सारा बिहार मैंने कवर किया था उस वाले व्लॉग में। आज निकल रहा हूँ बिहार के एक बहुत ही खूबसूरत जगह देखने, जो कि है राजगीर। उम्मीद करता हूँ आपने ये नाम ज़रूर सुना होगा। राजगीर में इतने सारे टूरिस्ट जगह है ना, आपको मैं शायद ही एक दिन में दिखा पाऊँ। स्काई वॉक है, रोपवे है, व्यू पॉइंट है, लायन tiger safari है, बियर सफारी है, और सबसे जो वहाँ पे फेमस है वो है एक स्तूपा। I hope इसका फोटो आपने देखा होगा, तो वो आज हम चल के देखेंगे। और आज साथ ही साथ हम देखेंगे बिहार सरकार की एसी इलेक्ट्रिक बस। तो पटना से हम राजगीर जाएंगे बिहार सरकार की इलेक्ट्रिक बस में, राजगीर घूमेंगे एंड फिर उसी बस में या फिर ट्रेन में हम लौट जाएंगे। फिलहाल मैं ढूंढ रहा हूँ ऑटो ताकि मैं गांधी मैदान के आसपास जा सकूँ, जो कि मुझे मिल नहीं रहा। मेरी जो बस है ना वो सुबह के 7:25 पे है, अभी 7 ऑलरेडी बज गए हैं, काफ़ी लेट हो गया उठने में। यहाँ पे जो है ना ऑटो वगैरह कुछ नहीं मिल रहा था। बिहार सरकार की एक इलेक्ट्रिक बस मिल गई, मतलब सिटी बस। यहाँ पे ना BSRTC का काम मैंने बहुत अच्छा देखा। एटलीस्ट अगर नेबरिंग स्टेट से कंपेयर करें तो ये तो बहुत ही ज़्यादा आगे है। इनके पास वॉल्वो है, HVAC है, फिर नॉन AC बसें हैं, इलेक्ट्रिक बसें हैं। हम अपने चैनल पे बात करते हैं हर एक स्टेट के ट्रांसपोर्ट की, तो ये भी बताना मेरा फ़र्ज़ था। ये देख लीजिए कुछ ऐसा है यहाँ की इलेक्ट्रिक बस। और यही है दोस्तों पटना का गांधी मैदान। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत लोग जो है सुबह एक्सरसाइज कर रहे हैं। काफ़ी बड़ा मैदान है एंड बस स्टैंड भी जस्ट गांधी मैदान के साइड में ही है। बस ड्राइवर साहब की बोनी हो गई। यहाँ पे ना मैंने देखा है कि बोनी को बहुत ही मतलब रेस्पेक्टफुली लोग लेते हैं। फर्स्ट जो अर्निंग होती है डे का उसको ऐसे प्रणाम करते हैं। खैर जगह जगह के कल्चर के बारे में बताना भी <laughs> मेरा फ़र्ज़ ही है। मैं कह रहा था कि बिहार की ये नॉन एसी बसेज आपको दिखाऊं, मगर ऐसा है कि इनमें इतनी भीड़ हो जाती है ना कि फिर व्लॉग करना मुश्किल हो जाएगा। ये है गांधी मैदान का एक चौक, पीछे जो है कोई तो मॉल है। ये है दोस्तों पटना का गांधी मैदान बस स्टैंड। यहाँ पे BSRTC की बसें देखिए, वो है, वो है, वो है, सॉरी ये प्राइवेट है, ये है। तो बिहार सरकार की इस इलेक्ट्रिक बस में आज हम पटना से राजगीर जाएंगे और राजगीर घूम के देखेंगे।
ये बस जो है मुजफ्फरपुर जा रही है एंड ये जो बस है ना ये I think 9 metre की है। ये देख लीजिए, एक मुजफ्फरपुर की बस पीछे जो एक और लगी है। तो बसेस की फ्रीक्वेंसी इनकी बहुत ही अच्छी है। और एक्चुअली अभी जो बस स्टैंड है ना वो तो चेंज हो गया है, यहाँ से चला गया फुलवारिया शरीफ, वहाँ पे बहुत अच्छा बस स्टैंड बना है, बट वो काफ़ी दूर है। राजगीर की बस मुझे यहीं मिल गई तो मैं यहीं से ले रहा हूँ। वो बस स्टैंड पे मैक्सिमम रूट्स की बसें हैं जो भी एसी वगैरह है, तो वो बस स्टैंड मैं देखता हूँ आपको दिखा पाता हूँ कि नहीं, बट यही है, ये पुराना बस स्टैंड है, नया वाला जो है फुलवारिया शरीफ में बना है। बैठ जाते हैं अपन आज की इलेक्ट्रिक बस में, ज़्यादा टाइम है नहीं क्योंकि यहाँ पे ना सीट चली जाएगी मेरी। अशोक लेलैंड की बस है, बाहर की कंपनीज की इलेक्ट्रिक बस आपने बहुत देखी, आज मैं आपको दिखाऊंगा अशोक लेलैंड की इलेक्ट्रिक बस। I hope कि इसकी रनिंग वगैरह काफ़ी अच्छी हो। लिखा हुआ है Bsrtc electric bus and ये फेम करके कुछ होता है, हर इलेक्ट्रिक बस के साइड में मैंने लिखा हुआ देखा है। I think यहाँ पे बिहार शरीफ है, फिर कौन क्या चीज़ है मुझे एग्जैक्टली समझ में नहीं आ रहा। वैसे राजगीर है यहाँ से लगभग 100 किलोमीटर, जो कि हम 2.5 से 3 घंटे में कवर करेंगे। एक्सप्लोर कराएंगे आपको रूरल बिहार। बाकी जो इलेक्ट्रिक बस थी वो वाली वो तो निकल गई, अब हमारा भी टाइम ऑलमोस्ट हो ही गया है। सुबह के 7:20 हो रहे हैं, हम यहाँ के बस स्टैंड से निकल रहे हैं। आज का हमारा रूट बिहार शरीफ होकर रहेगा एंड जो बस का फेयर है वो है 193 रुपीज़। बाकी बस के इंटीरियर में लेट होने के कारण दिखा नहीं पाए ठीक से, देख लीजिए 2x2 के सीट्स हैं एंड कंफर्टेबल बस है। इलेक्ट्रिक बस आपको पता ही है, नॉइजलेस है, बढ़िया अच्छा पिकअप वगैरह है। बट मुझे ना दिक्कत होती है क्योंकि लोगों को रॉ इंजन साउंड सुनना होता है मेरे चैनल पर, तो वो मुझे यहाँ पे म्यूजिक लगाना पड़ेगा क्योंकि इलेक्ट्रिक बस में बिल्कुल भी साउंड नहीं आता। ये जो है मेरे साइड में सिटी वाली इलेक्ट्रिक बस है अशोक लेलैंड की। वैसे इस साइड देख लीजिए पटना जंक्शन है। यहाँ पे है दोस्तों राजेंद्र नगर टर्मिनल पटना एंड यहाँ पे जो है मेट्रो का काम चल रहा है। दिल्ली मेट्रो वाली कंपनी ही बना रही है DMRC। ये देख लीजिए, शाम को तो काफ़ी ज़्यादा क्राउडेड रहता है, अभी खाली खाली लग रहा है थोड़ा।
रंग गुलाबी नैना शराबी तेरी अदाएं
वैसे हम हैं दोस्तों फ़िलहाल नेशनल हाईवे 31 पे, इसी में हम बख्तियारपुर तक जाएंगे, फिर हम राजगीर की तरफ चले जाएंगे बिहार शरीफ होके। एंड हाईवे है बढ़िया, बस की स्पीड लगभग 70-80 के आसपास है। बस चलने में तो काफ़ी बढ़िया है, तो अच्छा चीज़ बना है अशोक लेलैंड ने। एंड लेफ्ट की ओर नज़ारे आप कुछ ऐसे देख सकते हैं।
मन बावरा है तुझ पे रुका है मांगे तुझे सावरिया, ना तू इस ज़मीं की ना है आसमां की तेरी कौन सी नगरिया।
सुबह के फ़िलहाल 8:45 हो रहे हैं, हम पहुंच चुके हैं बख्तियारपुर। एंड यहाँ पे बस जो है बस स्टैंड तक नहीं जाती, कोई 0 माइल ऐसा करके है, वहाँ पे ड्रॉप करके आगे निकल जाती है। बाकी BSRTC के पास जो टिकटिंग मशीन है ना वो काफ़ी अच्छा है, स्मार्ट मशीन है, ऑटोमेटिक प्रिंटेड टिकट है एंड साथ में वो कार्ड स्वाइप करने वाला UPI वगैरह जो है वो भी है। तो इन सब चीज़ों में ना मैंने देखा कि बिहार सरकार बहुत एडवांस्ड है। यहाँ पे जो है ना 4 लेनिंग का काम वाम चल रहा है, जिसकी वजह से कई सारे ब्रिज व्रिज बन रहे हैं। सुबह वाला हाईवे अच्छा था। एंड हम बस पहुंचने वाले हैं बिहार शरीफ। फिलहाल बज रहे सुबह के 8:30, पहुंच गए हैं बिहार शरीफ में। यानी ये आता है नालंदा डिस्ट्रिक्ट में। नालंदा का जो मेन शहर है ना वो आपको थोड़ी देर बाद दिखाऊंगा, वही होते हुए हम राजगीर जाएंगे। ये आ गए हैं हम बिहार शरीफ के बस स्टैंड में। यहाँ पे देखिए ग्रीन CNG AC service 1 2 3, ये हो गया आपका CNG AC। फिर इलेक्ट्रिक बस है देखिए 1 2 पीछे 3। तो मुझे BSRTC ना कमाल की लगी। और यहाँ पे लोगों को लगेगा कि बिहार सरकार ने जो है मेरे को पैसे दिए, भाई ऐसी बात नहीं है। बसों के फील्ड में ये बिहार सरकार बहुत ज़बरदस्त है। बाकी चीज़ों में जो इतनी खास नहीं है, खास करके रोड्स वोड्स में, क्योंकि बिहार के जो रूरल रोड्स है ना वो बहुत ही बेकार है। हम तो खैर हाईवे से चल रहे इसलिए वो फिर भी थोड़ा ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा 10 मिनट का ब्रेक लिया, किसी को अगर वॉशरूम वॉशरूम जाना है तो यहीं पे है बस स्टैंड में। बना दो एक 20 का ही बना दो, छोटा है बहुत टमाटर तो। कौन सा?
छोटी वाला काट रहे हैं सर।
अच्छा छोटा वाला ही काट रहे थे। <laughs> यहाँ पे मैंने लिए थोड़े चने और यहाँ पे भी मेरे ही हाथ से बोनी हुई। आज मैंने 3 जगह बोनी किया, एक सुबह इलेक्ट्रिक बस में, सिटी बस में, एक इस वाले बस में, एक यहाँ पे। और तीनों में वही कि फर्स्ट जो भी अर्निंग होती है दिन का उसको जो है प्रणाम करते हैं। यानी बहुत ही एक अच्छी चीज़ लगी मुझे। पैसों की हमेशा रेस्पेक्ट करनी चाहिए। एंड देख लीजिए ये है सरकार की इलेक्ट्रिक बसें। यहाँ पे जो है ना बिहार शरीफ से निकलने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है, क्योंकि ट्रैफिक देख लीजिए, ब्रिज वगैरह बन रहा है तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। लगभग आधा घंटा तो अपना यहीं पे ख़राब हो गया।
काफ़ी गंदी हालत है यहाँ पे ट्रैफिक की तो। और यहाँ पे ना ट्रैफिक उतना डिसिप्लिन नहीं है बिहार में। कोई भी बाइक लेके, जब भी बाइक लेके ऑटो लेके घुसता है ना, वो देखता नहीं है कि साइड में कोई गाड़ी आ रही है, कुछ आ रही है, वो बस घुसा देता है। घुसाने के बाद देखता है कि कुछ आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे थोड़ा सा इन्फोर्स करना पड़ेगा थोड़ा ठीक करने के लिए, क्योंकि मैं कल से ये चीज़ देख रहा हूँ कि बाइक ऑटो वाले जो ई रिक्शा वाले वो देखते नहीं रोड के साइड से रोड में आने के लिए कि कुछ पीछे से आ रहा है कि नहीं। इन्हीं की वजह से ना ट्रैवल टाइम 2.5 घंटे से लेके 4 घंटे तक हो जाएगा। प्लस कोई हेलमेट वगैरह तो चलो नहीं पहन रहे, वो बात अलग है। बाकी बस के इंटीरियर्स में आपको सुबह दिखा नहीं पाया था पटना में। इलेक्ट्रिक बस कुछ ऐसी है, 2x2 के इसमें नॉर्मल सीट्स हैं सिटी बस वाले। टोटल 45 सीट्स हैं एंड 2 दरवाजे हैं। ये सिटी बस टाइप्स के लिए ना 2 दरवाजे हमेशा चाहिए। बाकी यहाँ पे डिस्प्ले है, फिर फर्स्ट एड किट है, इमरजेंसी एग्जिट हैमर वगैरह है, फायर एक्सटिंग्विशर और ऑब्वियसली CCTV कैमरे। बस बहुत ही अच्छी है। अशोक लेलैंड के इस इलेक्ट्रिक बस में मुझे 2 कमी लगी। एक ये एसी के वेंट्स अच्छे नहीं है, ऑलरेडी ढीले पड़ गए हैं, फिर ये साइड में पेपर वगैरह लगाने पड़ रहे हैं। एंड दूसरा इसका पिकअप उतना अच्छा नहीं है जितना इलेक्ट्रिक बसों का होता है। नॉर्मल से अच्छा है बट उतना भी नहीं है कि बिल्कुल रॉकेट की तरह भाग रहा है। सुबह के बज रहे हैं 11, हम पहुंच चुके हैं नालंदा। यहाँ पे हम आए हैं सिलाव गांव में एंड वहाँ पे खाजा की दुकानें देखिए लाइन से है, काफ़ी फेमस होगा प्रोबेबली यहाँ का। यहाँ पे एंड आगे भी जो है लाइन से दुकानें हैं। And Rajgir is a city with cultural heritage and history. Finally जी सुबह के 11:15 हो रहे हैं और हम पहुँच गए हैं राजगीर। आपका नाम क्या भैया?
प्रमोद सिंह।
और इसका रेंज कितना है, जैसे एक बार चार्ज करने पे कितना चल जाता है?
इसका ये सिंगल गन में है तो इसका रेंज है 150 175-200 किलोमीटर।
150 175 किलोमीटर। मतलब आप अभी पटना में चार्ज किया था तो पटना पहुंच जाएगा।
हाँ, यहाँ पर चार्ज करेगा तो पटना पर यहाँ चार्ज लगेगा
अच्छा, यहाँ पे चार्ज लगेगा। ओके ओके, कितना टाइम लगता है चार्ज करने में?
1 से 1.25 घंटा।
ठीक है, thank you भैया। यहाँ पे जो है भैया ने कहा कि अभी गाड़ी चार्ज होके फिर पटना जाएगी। एक दिक्कत यहाँ पे हो गया है कि यहाँ पे ना ऑटो ऊपर तक नहीं जाता, मुझे तांगा लेना पड़ेगा क्योंकि ऊपर उनका यूनियन है या कुछ है। एंड आज जो है ना, जो lion safari, tiger safari, bear safari, zoo है, ग्लास ब्रिज है, वो सारा बंद है, मंडे है।
यार ये काफ़ी दिक्कत हो गया, मुझे पता नहीं था कि ऐसा ऐसा होगा और मेरे पास सही में दिन भी नहीं थे। मगध साम्राज्य की राजधानी राजगीर में आपका स्वागत है। ये शहर इतना ही ऐतिहासिक है कि इस छोटे वीडियो में मैं आपको इसकी हिस्ट्री को लेके बता नहीं सकता। ये शहर सिर्फ हरियाली से भरपूर ही नहीं है, बल्कि इसमें काफ़ी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं जो कि देखने फॉरेनर्स तक भी आ जाते हैं। यहाँ पे है ब्रह्मकुंड, जो कि आप कह सकते हैं एक नेचुरल हॉट वाटर स्प्रिंग है। यहाँ पे नहाना काफ़ी मतलब पुण्य का काम आप मान सकते हैं। तो वो आते टाइम देखते हैं अपन। I hope shanti stupa का नाम आप सभी ने सुना है, वही देखने आज हम जा रहे हैं। शांति स्तूपा है पहाड़ों के ऊपर, जो कि रोपवे में जाना पड़ता है। उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे व्यूज आपको रोपवे से दिखा पाऊंगा। यहाँ पे जो है ना, पहले 1 सीटर रोपवे था, इंडिया का पहला रोपवे लिखा था ऐसा ही। अभी जो है नया रोपवे खुला है, पुराना वाला बंद हो गया। तभी रोपवे का टिकट लिया, ticket price is 120 rupees, foreigners का 250 रुपये लगते हैं। वहाँ पे है पुराना रोपवे, यहाँ पे है नया रोपवे, पुराना वाला जो है बंद हो गया है।
आइए, नींबू पानी, मसाला सोडा पीना, आइसक्रीम खाना है बोले।
विश्व शांति स्तूपा में आपका स्वागत है। राजगीर के रत्नागिरी हिल पे बना है ये शांति स्तूपा, लगभग 400 मीटर की हाइट पे। यहाँ से अगर आप व्यू देखना चाहे तो आपको पूरा 360 डिग्री व्यू मिलेगा राजगीर का। बहुत ही खूबसूरत और शांत सी ये जगह है। आप लोग चाहे तो आराम से 1 घंटा बिता सकते हैं। पूरी तरीके से मार्बल से बना इस शांति स्तूपा में 4 गोल्डन स्टैचूज हैं लॉर्ड बुद्धा के। इसी शांति स्तूपा के बगल में आपको एक जापानीज बुद्धिस्ट टेम्पल देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप व्यू देख लीजिए दोस्तों, कितना ज़्यादा शानदार है। एंड इसके अंदर जो है फोटोग्राफी अलाउड नहीं है, एक छोटा सा मंदिर है।
यहाँ पे जो है ना इस रोपवे बंद होने का टाइम हो गया है, 12:45 पे बंद हो जाता है थोड़ी देर के लिए, शायद लंच टाइम वगैरह या मेंटेनेंस टाइम होता है, तो मैं रिटर्न आ गया। बस फिर आगे यहाँ पे नीचे ये देख लीजिए new ropeway and old ropeway. Old ropeway के भी अलग ही मज़े थे, हालांकि थोड़ा अनसेफ है। और Rajgir का जो हिस्ट्री है ना उसकी वजह से यहाँ पे इतने सारे फॉरेनर्स आते हैं। बाकी यहाँ पे एक ग्लास ब्रिज है, मतलब वही skywalk, जिसके टिकट के लिए घंटों घंटों लाइन लगती है। बोल रहे थे कि 2-3 दिन एडवांस में टिकट लेना पड़ता है। और आज जो है जू भी बंद है। यहाँ पे मैं वेट कर रहा हूँ किसी चीज़ का, मुझे तांगे में नहीं जाना एक्चुअली। तो सुबह ई रिक्शा आया था ना, ये मुझे यहाँ पे छोड़ के चला गया था, बोला था कि हमें आगे अलाउड नहीं है। क्योंकि देखिए मेरा एक ही चीज़ मानना है कि जब गाड़ियाँ नहीं थी, बाइक नहीं थे या कुछ साइकिल वाइकिल नहीं था, उस ज़माने के लिए होती थी तांगा कि भाई एक जानवर का बोझ दूसरा जानवर खींचेगा, क्योंकि उस टाइम मजबूरी थी कि ट्रांसपोर्ट का कुछ नहीं था। मगर आज जो सिचुएशन है आज वैसा नहीं है ना, तो ये चीज़ मुझे लगा कि यहाँ पे वैसे ना मैं इधर आया था, इधर कुछ ई रिक्शा खड़े थे, मैं उनको पूछने आया था कि जाओगे क्या नहीं। यहाँ पे स्टैंड है घोड़ा कटोरा लेक का, एक लेक है यहाँ पे। अभी मेरे पास नेट नहीं है तो मैं चेक नहीं कर पा रहा कि एग्जैक्टली कैसा है, बट यहाँ पे जो फोटो लगा था ना उससे कुछ खास नहीं लगा। 6.5 किलोमीटर दूर है लगभग, एंड आने जाने में टोटल 100 रुपीज़ लगते हैं पर पर्सन। तो मेरा जाने का मन नहीं किया क्योंकि छोटी सी जगह है एंड कोई ऐसा नहीं कि हाइट पे है, तांगे में जाना पड़ेगा, कोई ऑप्शन ही नहीं ऐसा लग रहा है। यहाँ पे दोस्तों हम आ गए हैं brahma kund में। लंच ऑलरेडी मेरा हो चुका है। अब यहाँ पे कुंड में जाके ज़्यादा वीडियो बनाऊंगा नहीं, हल्की सी एक झलक दिखाऊंगा क्योंकि इसमें लोग लड़कियाँ सब एकदम मतलब साथ में सब नहाते हैं, तो उस चीज़ का वीडियो मुझे नहीं डालना। अच्छा यहाँ पे ना कुछ खास अंदर दिखाने को नहीं था, जगह जो है ज़रा सा भी मेंटेन नहीं है। मतलब भले ही मैं शुरुआत से BSRTC की तारीफ़ कर रहा था, लेकिन यहाँ की सरकार अगर थोड़ी सी ये जगह ठीक करती, अगर बस स्टैंड भी ठीक से बनाती तो भी चल जाता। अभी जो है एक छोटी सी और जगह दिखा के मैं वापस चलता हूँ पटना। एक जगह जो कि साइंस को चैलेंज कर दे और हिस्ट्री को प्रूव कर दे, एक जगह जहाँ पे हार्ड रॉक्स पे श्री कृष्णा जी की जो चैरियट थी, जो रथ था, उसके व्हील के निशान।
जस्ट लाइक महाभारत में बोला गया है, ये देख लीजिए भगवान श्री कृष्ण का जो रथ था वो यहीं से चला गया था। आप देख लीजिए ना, बिल्कुल ही हार्ड रॉक्स है, उनमें ये निशान तो किसी तरह से पड़ नहीं सकते, क्योंकि मड वगैरह होता तो बात कुछ और था। यहाँ पे आप देख लीजिए एकदम हार्ड रॉक्स है, हार्ड रॉक्स, उसके बीच में ये टायर के निशान है ना, काफ़ी मज़ेदार चीज़। छोटा सा ही ऐसे एनक्लोज्ड है।
जानकीनाथ सहाय करे जब, जानकीनाथ सहाय करे तब, कौन बिगाड़ करे नर तेरो, कौन बिगाड़ करे नर ते।
यहाँ पे जो ज़ू है ना वो बंद हो गया, और जो skywalk वगैरह है वो बंद हो गया, थोड़ा सा नुकसान हो गया, क्योंकि ये काफ़ी मज़ेदार चीज़ है यहाँ पे करने के लिए। यहाँ पे जिप लाइन वगैरह ये सब भी है, बट मंडे को जो है बंद रहता है, मुझे पता नहीं था। और एक्चुअली मैं कल ही पटना आया था और कल मैं रिटर्न चले जाऊँगा, तो मेरे पास टाइम भी नहीं है। हाँ, ट्रेन ले लूँगा शाम को 4:30 बजे वाली, जो कि यहाँ से दानापुर जाती है, नंबर 13233, नाम मुझे याद नहीं। सो that's it, मिलते हैं अगले एक व्लॉग में जहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा बिहार का एक वंदे भारत एक्सप्रेस। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक अपने और अपने परिवार का ध्यान रखें, याद रखें। तूफान आंधी बरसात, हर मंगल शुक्र आपके साथ।